कौपर के अंदर मिल गए दोस्तो 30 से भी ज्यादा पॉइंट लास्ट वीक के वीडियो के अंदर यह हमने चर्चा की थी 633 पे खड़ा था और हमने बात की थी कि 649 के उपर जो यह अच्छी तेजी बनेगी तो वहां से जो यह वो 665 का अमारा आखरी टारगेट था वह भी ए करें चार्ट के उपर कि क्या बात हुई थी और क्या जो है वो रिजल्ट निकला ताकि आपको आइडिया रहेगा बात करते हैं फटा-फट सपोर्ट जोन के उपर अब यहां पर खड़ें 655 के आसपास तो 650 से 653 जो है वो सपोर्ट जोन है अगर हम यह 650 का लेवल जो है वो न देखने को मिल सकता है हाला कि मुझे लग रहा है कि ट्रेंड जो है वो पॉजिटीव और यहां से और उपर जा सकते कब उपर जाए कि उसके बारे में चर्चा करते हैं उससे पहले दोस्तों बात बता देता हूं लास्ट विक में जैसी तेजी मिली वैसी तेजी अगर आप आप खुद भी जानना चाहते हो कि मैं खुद कैसे फाइंड करूं ऐसी तेजी मुझे कैसे उसका बेनिफिट मिले तो उसके लिए जो है वह आपको क्या करना है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर माइंटाडे ट्रिक यहां पर आप जैसे रीड कर रहे हो वो नीचे लिंक करें दिस्क्रिप्शन में से आपको वो लिंक ऊपन करने से गूगल प्ले स्टॉर पे ले जाएगा वहां से हमारी अप्लिकेशन डाउन्लोड करिए और हमारी अप्लिकेशन के उपर जो है वो मेरा ट्रेडिंग सेट अप रखा गया है माइं इंटाडे ट्रीक है उसका 99 निन्यान में रूपे तो वह आप जाके जरूर चेक करें बात करते हैं रेजिस्टेंस जोन के उपर तो 657.50 से 660 का जो लेवल है वो रेजिस्टेंस जोने अगर हम ये 660 के उपर चलते हैं 670.50 तो हमें शॉट से दूर रहना चाहिए दूस्तो ऐसा मेरा मानना है क्योंकि य 650 का लेवल जो देखने को मिल सकता है 672 के उपर रूपने का बाद दोस्तो संभावना बहत ही ज्यादा हो जाएगी कि हम जो वह 700 और 725 का जो लेवल है वो पॉजिशनल देख सकते हैं तो आप जो है थोड़ा ध्यान रखी क्योंकि ओवर्वर्वर्ट्रेंड जो है वो उस आपको उसके ट्रेडिंग के लिए आपको हेल्प कर सकते रास्ता में दिखा दिया लिंग है लिंक ओपन करके आप उसको नॉलेज लीजिए सीखे दोस्तों डारेक्ट ट्रेडिंग करने से पहले थोड़ा सा आप उसको सीखें समझी वीड़ियो अच्छा लगा हो दोस्तो तो लाइक करे पहले बार आए जो सब्सक्राइब कर ले थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो